C I E T N C E R T द्वारप्रस्तुत है ये श्रिंखला अक्षर की कहानी आज का हमारा अक्षर है ह तो आईए सुनते हैं ये कारेक्रम ह से होटल हाथी का नमस्ते बच्चो नमस्ते हा आये पैप्र तो बच्चो हमारा आज का अक्षर है हा बैसे हम हासे हम, यह हासे हमारा, यह हासे होटल, यह हासे हाथी, हासे हाथी, अरे वा क्या बात है, तो क्यों ना बच्चों, आज हम हाथी के होटल की ही कहानी सुने, यह हाथी का होटल नहीं होता, लेकिन इस कहानी में है, हाथी का होटल लो बहुत मज़़दार बात है, बिल्कुल सह कहा तुमने यह तो बड़ी मज़धार बात है मेरी आज की कहानी का नाम है हा से होटल हाथी का हा से होटल हाथी का बिल्कों सही कहा तुमने तो बच्चो एक था जंगल वहाँ पर हाथी का होटल था और उस होटल में हाथी आने वाले ग्रहकों को याने वाले जानरों को ही स्वादिष्ट खाना खिलाया करता था आओ चीको बंदर बैठो तुम क्या खाओगे अच्छा पाओ भाजी नोट कर लें अच्छा अरे चुहिया तुम क्या खाओगी मुझे आलू का पराठा खाओगी हाँ अच्छा चौमी तो बच्चो बहां का जो पॉलिस इस्टेशन था ना मतलब जंगल का था उसकी थानेदार थी हिरनी कौन थी हासे हिरनी शवाश हासे होट थानेदार हिरनी का नाम था हेमा क्या नाम था हेमा हासे हेमा अच्छा बच्चो थानेदार हिरनी चोरों को पकड़ कर जेल पहुचाती थी वहाँ पर जेल भी था हाँ बिलकुल सही कहा तुमने वहाँ पर जेल भी था थानेदार हिरनी बड़ी ही बहादुर और होश्यार थी हासे हिमाले, अरे वाह, क्या बात है, तो सुरो कहानी आगे, तो बच्चो, वहाँ पर लोमणी भी थी एक, बड़ी दुष्ट थी, बड़ी चालाक थी, काम धाम तो कुछ करती नहीं थी, बस हाथी के होटल में जाकर खाने पर हमला बोल देती, जब तक धीरे धीरे, हौले अपनी मस्त चाल से हाती आता, तो पता है क्या देखता, देखता कि लोमणी तो सारा का सारा खाना लूट कर भाग चुकी है, यह तो बुरी बात है, बुरी बात है हाथी, देखता, अरे, अरे, यह क्या, यह क्या हुआ, यह क्या हुआ, लोमणी तो मेरा सारा खाना लूट क बाग चुकी है अरे अब क्या करो क्या करो मैं हाँ हसे हाल और मुझे कहनी है कहानी जल्दी जल्दी तो बच्शो अब तो रोज ही ये हुड़दंग और हंगामा होटल में होने लगा लोमणी रोज खाने से भरी हांडी उठाकर ले जाती अच्छा हांडी समझते हो ना, हांडी क्या होती है जिसमे दाल पकाते हैं, शावाश जिसमें सब्जी पकाते हैं हां जिसमें सबजी पकाते हैं, हासे हांडी, हासे होली, हासे होली का, हासे हमला, हासे हमला, तो बच्चो अब तो रोज ही यह हुरदंग और हंगामा होटल में होने लगा, लोमणी रोज खाने से भरी हांडी उठा कर ले जाती फिर बच्चो आखिर तंग आकर हाथी ने थाने में रिपोर्ट लिखवाई हाथी थाने में गया और वहाँ पर जाके थानेदार हेमा से बोला अरे क्या बताऊं थानेदार हेमा जी अरे मैं तो परिशान हो गया, तंग आ गया हूँ, उस दुष्ट लोमणी से, अरे लोमणी इतना उत्पात बचाती है, इतनी तोलफल करती है कि क्या बताओं मैं आपको सारा खाना लोमणी जाती है, मेरे हलवाई भी टंग है, सारे हलवाई उससे तंग आ चुके है, अरे मेरे होटल में वो रोज तोल फोल बचाती है, बड़ा परशार करती है, मैं क्या करूँ, मैं दुखी हो, मैं बेशान हूँ, बिल्कुल ऐसे ही का उसने, तो बच्चो जब ह हेमा नहीं इसब सुना, वो हाथी से बोली, तुम चिंता मत करो हाथी भाईया, अब वो लोमडी मुझ से बच कर नहीं जा सकेगी, अब देखती हूँ, वो कैसे तुम्हें तंक करती है, और बच्चो, अगले दिन हेमा हाथी के होटल में लोमडी के पहुशने से पहले ही ताकि वो जेल में चले जाए, ताकि वो उसे जेल में डाल सके, हाँ, बिल्कुल सही कहा तुमने, तो बच्चो, लोमडी को तो ये पता ही नहीं था, कि आज होटल में पहले से ही थानेदार हेमा बैटी हुई है, लोमडी जैसे ही होटल में आई, उसने आते ही हल्वे की हां हासे हांडी हासे हलुआ हासे हलुआ हासे हलुआ हासे हलुआ हासे हलुआई वह क्या बात है तो बच्चो जैसे ही लोमडी ने हलुए की हांडी उठाई एक दम से थानेदार हेमा ने उसे पकड़ लिया वो खाना लूटते हुए रंगे हाथ पकड़ी गई पकड़ लो तो फिर थाने दार हेमा ने उसे हिरासत में ले लिया हासे हिरासत और उसे पकड़के उसके हाथ में हतकड़ी डाल दी हासे हतकड़ी हासे हरा हासे हवा हासे हाथ हासे हाती हासे हिंदी हाँ तो बच्चो फिर क्या हुआ जब लोमणी हवालात में पहुची तो उसके होश उड़ गए वो बोली ए भगवान ये मैंने क्या किया अरे अगर मैं चोरी ना करती खादा ना लूटती तो आज पुलिस मुझे ना पकड़ती ये बहुत बुरा किया मैंने बहुत गंती हो गई उससे लोमणी खूब रोई हिचकिया ले लेके रोई कैसे ली हिचकी बता कौन बताएगा यह हासे हिचकी हासे हवालात हासे हवन हासे होगा हासे हम शावाश इसी बात पर जोरदर तालिब जाओ शावाश हाँ तो अब सुनो बच्चो फिर क्या हुआ अब लोमडी तो गई हवालात में यानि जेल में हाँ और अब हाथी के होटल में फिर से हसी खुशी का माहौल हो गया भाया हासे हसे भाया हासे हसना हासे हसना और अब बच्चो हाथी का होटल दूर दूर तक मश्यूर हो गया दूर दूर के जंगलों से भी पजू पक्षी वहां खाना खाने आने लगे अरे हाथी दादा मुझे खीर दो हाँ भई खीर दो इसे अरे मुझे पुलाव खाना है मेरेको पीजा खाना है मेरेको कोल्रिंग दो अच्छा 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 छोले बटूरे भी दो पाव भाजी दो मुझे धोसा देदा सामर बढ़ा दो बई इक थी हिरनी है मा जंगल की थानेदार पोशियार है मा से तो होशियार है मा से तो हर चोर ने मानी हार असे हिरनी है मा असे होशियार हर हार दुष्च लो मिडी हाथी के होटल में करती हमला लुटता खाना जब तक होले होले हाथी निकला मेरा खाना लुट गया मेरा खाना लुट गया हासे होटल होले होले हसे हार थी हमला होटल में हो तूट भूट हुड तंग और हंगामा रोज लो मिडी ले कर जाए हांडी जिसमें खाना हासे होटल हांडी हाँ हुड़ दंग और हंगाम आसे होटल हांडी हाँ हुड़ दंग और हंगाम हाथी रपट लिखाए मैडम मेरी रपट लिख लीजिये अच्छा बताओ क्या शिकारत है लो मिडी से डरते हैं हलवाई अच्छा तो ये बात है हेमा लो मिडी से पहले अगले दिन होटल आई हाँ हाथी भाई अब मैं आ गई हूँ अब डरने की कोई ज़रूरत नहीं है हाथी है माहा से होटल और हलवाई हाथी है माहा से होटल और हलवाई हलवे की हाणी लो मिडी ने जैसे ही उठाई देमा ने तब उसको पकड़ा हो गई हाथा पाई हसे हलवा हाणी हसे हे माहा था पाई लिया हिरासत में अब हिचकी लेकर रोति लो मिडी होश उड़े अब हवालात में पड़ी हाथ में हत कड़ी हासे हिचकी होश हिरासत हावालात और हत कड़ी अब फिर से यहां खुशियां चाए यह था होटल हाथी का खाईये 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 भाषा शिक्षविभाग, NCERT, कलाकार, प्रवींड शर्मा, नमन, निशांत, लवीश, सोफिया, चारू, नीरू, हरियक्ष, महमूद और रहमान, संगीतकार, हर भजन सिंग, गायन स्वर, निहावत्स, संजय भटनागर, रक्षित थपलियाल, हर प्रीतकौर, शालिनी सिंग और अनुश्री, धोनियंकन, बटिलेंग लिंडो, और शानु मुक्सीम, गीत, आलेक, निर्माण, निर्देशन, वध्वनी संपादन, वंदिन अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत.